नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की प्रमुख सुर्खियों पर। लंबे समय के इंतजार के बाद आज कोरोना वैक्सीन टीकाकरण की हुई शुरुआत। जम्मू कश्मीर प्रशासनिक सेवा के लिए होने वाली कंबाइंड कॉम्पिटिटिव परीक्षा 2021 के लिए आयु सीमा में छूट। अवंतीपोरा के 20 वर्षीय फरहान मजीद ने सबसे कम उम्र में कमर्शियल पायलट की सूची में पहला नाम करवाया दर्ज। केला मोड़ पर अस्थायी पुल बैली ब्रिज के आज पूरा होने की संभावना। अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री कार्यालय में राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने जमीनी स्तर पर हुए विकास को जिला विकास परिषद के चुनाव में भाजपा को मिली अपार सफलता का राज बताया है। संसदीय क्षेत्र से नवनिर्वाचित डीडीसी सदस्यों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि उधमपुर, कठुआ, डोडा लोकसभा क्षेत्र में जमीनी स्तर पर विकास हुआ है। डॉक्टर सिंह ने उधमपुर, कठुआ, डोडा संसदीय क्षेत्र के नवनिर्वाचित डीडीसी सदस्यों को स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया और जनता की उम्मीदों पर खरा उतरने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि इन 6 सालों में डोडा, उधमपुर व रामबन में ऐसे दुर्गम स्थानों में सड़कों का जाल बिछाया गया है जिसकी लोगों ने कल्पना नहीं की थी। इससे ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों का जीवन स्तर बेहतर हुआ। जम्मू कश्मीर प्रशासनिक सेवा के लिए होने वाली कंबाइंड कॉम्पिटिटिव परीक्षा 2021 के लिए जम्मू कश्मीर सरकार ने आयु सीमा में छूट देने का फैसला किया है। ये छूट आखिरी बार एक समय के लिए दी गई है। ओपन मेरिट उम्मीदवारों के लिए अधिकतम आयु सीमा 37 साल, आरक्षित वर्ग के लिए 39 वर्ष और दिव्यांगों के लिए 40 साल होगी। इसकी घोषणा उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने की। कोरोना महामारी के बीच भारत में दुनिया के सबसे बड़े टीकाकरण अभियान की शुरुआत हो गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसका शुभारंभ किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि आज के दिन का पूरे देश को बेसब्री से इंतजार था। कितने महीनों से देश के हर घर में बच्चे, बूढ़े, जवान सभी की जुबान पर यह सवाल था कि कोरोना वैक्सीन कब आएगी। अब वैक्सीन आ गई है, बहुत कम समय में आई है। पीएम मोदी ने कहा कि अब से कुछ ही मिनट बाद भारत में दुनिया का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान शुरू होने जा रहा है। मैं सभी देशवासियों को इसके लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूं। भारत का टीकाकरण अभियान बहुत ही मानवीय और महत्वपूर्ण सिद्धांतों पर आधारित है। जिसे सबसे ज्यादा जरूरत है उसे सबसे पहले कोरोना का टीका लगेगा।
मैं सभी देशवासियों को इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। आज वो वैज्ञानिक, वैक्सीन रिसर्च से जुड़े अनेकों लोग विशेष रूप से प्रशंसा के हकदार हैं, जो बीते कई महीनों से कोरोना के खिलाफ वैक्सीन बनाने में जुटे थे, दिन रात जुटे थे। न उन्होंने त्योहार देखा है, न उन्होंने दिन देखा है, न उन्होंने रात देखी है। आमतौर पर एक वैक्सीन बनाने में बरसों लग जाते हैं, लेकिन इतने कम समय में एक नहीं, दो दो मेड इन इंडिया वैक्सीन तैयार हुई है। इतना ही नहीं, कई और वैक्सीन पर भी काम तेज गति से चल रहा है। ये भारत के सामर्थ्य, भारत की वैज्ञानिक दक्षता, भारत के टैलेंट का जीता जागता सबूत है।
बचपन में ही विमान उड़ाने की जिद पर पिता ने पिटाई की तो मां ने दुलारते हुए समझाया कि इसके लिए तुम्हें काफी मेहनत करनी पड़ेगी और पायलट बनना पड़ेगा। फिर क्या था, नन्हे फरहान ने मां की ये बात गांठ बांध ली। पढ़ाई में खूब मन लगाया और नजरें आसमान में उड़ते विमानों पर टिकाए रखीं। मेहनत और लगन से फरहान ने अपने सपनों को पंख लगाए और अब कामयाबी की उड़ान भरने के लिए वह तैयार है। दक्षिण कश्मीर के पुलवामा जिले के अवंतीपुरा के रहने वाले 20 वर्षीय फरहान मजीद ने कमर्शियल पायलट का लाइसेंस प्राप्त कर कश्मीर में सबसे कम उम्र में कमर्शियल पायलट की सूची में पहला नाम दर्ज करवा लिया है। कोरोना वैक्सीन के टीकाकरण को लेकर कई महीनों से चला आ रहा आखिर इंतजार खत्म हो गया। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने जम्मू राजकीय अस्पताल में कोरोना वैक्सीन टीकाकरण अभियान की शुरुआत करते हुए डॉक्टरों को इसके लिए बधाई दी। वहीं श्रीनगर में उपराज्यपाल के सलाहकार आर आर भटनागर ने स्किम्स सौरा में टीकाकरण अभियान की शुरुआत की। स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा विभाग के वित्तीय आयुक्त अटल डुल्लू, परिवार कल्याण विभाग के निदेशक डॉक्टर रेणु शर्मा सहित विभिन्न अधिकारी राजकीय मेडिकल कॉलेज अस्पताल में मौजूद हैं। पहले दिन 2700 स्वास्थ्य कर्मियों का टीकाकरण होगा।
अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and sons, authorised stockist, ACC cement, 45 transport Nagar, Jammu.
Break के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ।
उत्तरी कश्मीर के सीमांत जिले कुपवाड़ा में सुरक्षा बलों ने एक आतंकी ठिकाने को ध्वस्त कर दिया। जानकारी के अनुसार एक इनपुट के आधार पर शुक्रवार को जम्मू कश्मीर पुलिस ने सेना की 28 आरआर और एक बटालियन सीआरपीएफ के जवानों के साथ मिलकर जिले के लोलाब के नवा बहक इलाके में तलाशी अभियान चलाया। उन्हें इलाके में आतंकियों की मूवमेंट के इनपुट मिले थे।
इस तलाशी अभियान के दौरान सुरक्षा बलों ने इलाके में एक आतंकी ठिकाने को ध्वस्त कर दिया। यहां से कई हथियार भी बरामद किए गए। एक अधिकारी ने बताया कि तलाशी के दौरान चार AK-47 की मैगजीन, 15 AK-47 राउंड, दो हैंड ग्रेनेड, एक दूरबीन, एक कंपास, एक वायर कटर आदि बरामद किया गया। राष्ट्रीय राजमार्ग के जरिए जम्मू और कश्मीर के बीच सफर करने वाले यात्रियों को जल्द बड़ी राहत मिलने वाली है। रामबन के केला मोड़ पर सेना द्वारा बनाए जा रहे अस्थायी पुल बैली ब्रिज से रविवार को यातायात बहाल किया जा सकता है। गत शुक्रवार शाम तक 70% काम पूरा कर लिया गया था। आज शनिवार तक इसे पूरा कर लोड टेस्ट किए जाने की पूरी संभावना है। पंचायत चट्ठा फार्म के सरपंच अवतार सिंह की अध्यक्षता में एक मीटिंग का आयोजन किया गया, जिसमें उन्होंने कल होने वाली विशाल किसान रैली में लोगों से बढ़ चढ़कर भाग लेने की अपील की। उन्होंने कहा कि जो काले कानून बीजेपी सरकार द्वारा लागू किए गए हैं, उनकी वे कड़े शब्दों में निंदा करते हैं और अगर सरकार ने जल्द से जल्द कानूनों को वापस नहीं लिया तो वे दिल्ली तक धरना करने पर उतर जाएंगे।
ਆਪਣਾ ਡਿਵਕਾਮ ਨੂੰ ਇਹ ਮੈਮੋਰੰਡਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਸਾਰਿਆਂ ਪ੍ਰਤੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਐਕਸ ਸਰਪੰਚ ਆਇਆ ਸਿੰਘ ਅਪਰ ਗਾਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਪੰਚਾਇਤ ਹੈ, ਸੰਤ ਨਗਰ, ਗਾਡੀਗੜ੍ਹ, ਅਪਰ ਗਾਡੀਗੜ੍ਹ, ਲੋਅਰ ਗਾਡੀਗੜ੍ਹ, ਅਜੀਤ ਨਗਰ, ਸਾਰਿਆਂ ਪ੍ਰਤੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਔਰ ਇਤਨਾ ਵੀ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਨਵੇਂ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਲੋਕੀ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਆਉਣ ਔਰ ਇਸ ਰੈਲੀ ਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰੈਲੀ ਆਪਣਾ ਨਵੇਂ ਸ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ, ਵੱਧ ਗਿਣਤੀ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਰੈਲੀ ਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ।
फ्रीडम फाइटर मेमोरियल एसोसिएशन ने धर्मार्थ ट्रस्ट कर्मचारियों के आंदोलन को अपना समर्थन देते हुए आज डोगरा शौर्य स्मारक पर प्रदर्शन किया और सरकार से धर्मार्थ ट्रस्ट कर्मचारियों की मांगों पर गौर करने की मांग की। इस अवसर पर राजीव महाजन ने कहा कि धर्मार्थ ट्रस्ट मंदिरों का रखरखाव करने में असमर्थ हो गया है, जिसके कारण जम्मू कश्मीर के ऐतिहासिक मंदिरों की दशा खराब हो गई है और इन मंदिरों में काम करने वाले कर्मचारियों को कई महीनों से वेतन भी नहीं दिया जा रहा। लिहाजा सरकार धर्मार्थ ट्रस्ट के विलय श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड में कर दिया जाए।
PP News Line के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए PP News Line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हां, हमारे यहां बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।